युधिष्ठिर पांडवों में सबसे बड़े भाई हिंदू धर्म में धर्म के रूप में पूजे जाते हैं। धर्म का मतलब होता है नेकी, कर्तव्य और सच्चाई। वो अपनी ईमानदारी और सच्चाई के लिए जाने जाते थे, चाहे कितनी भी मुश्किलें क्यों ना आए। उनकी जिंदगी हमें धर्म की गहराइयों को समझाती है, खासकर जब बात रिश्तों और राजनीति जैसे मुश्किल मामलों की हो। युधिष्ठिर की कहानी आसान नसीहतों वाली नहीं है। उन्हें ऐसे नैतिक संकटों का सामना करना पड़ा जिनसे उन्हें सच्चाई और न्याय के असली मतलब पर ही सवाल उठाने पड़े। उनकी कहानी हमें याद दिलाती है कि धर्म का रास्ता हमेशा आसान नहीं होता। इस रास्ते पर कठिन फैसले और समझौते करने पड़ते हैं। तमाम चुनौतियों के बावजूद युधिष्ठिर धर्म के मार्ग पर अडिग रहे। इसीलिए वो आने वाली पीढ़ियों के लिए प्रेरणा बन गए। महाभारत में अमर हुई उनकी कहानी आज भी लोगों को प्रेरित करती है। युधिष्ठिर की कहानी सिर्फ अतीत की कहानी नहीं है। यह एक सार्वभौमिक सच्चाई है कि सच्चाई और ईमानदारी आज भी उतनी ही महत्वपूर्ण है जितनी सदियों पहले थी। उनका जीवन एक मार्गदर्शक की तरह है जो हमें उद्देश्य और नैतिक साहस से भरे जीवन की ओर ले जाता है। युधिष्ठिर के जीवन की सबसे मशहूर घटना है महाभारत का द्यूत क्रीड़ा। कौरवों ने पांडवों को एक दोस्ताना खेल के लिए बुलाया, लेकिन यह शकुनी के छल का जाल था। युधिष्ठिर ने राज्य, धन, भाइयों और खुद को दांव पर लगा दिया। वो हर दांव हारते गए क्योंकि वो नियमों का पालन कर रहे थे। द्यूत क्रीड़ा को युधिष्ठिर की सबसे बड़ी भूल माना जाता है। उन्होंने अपना राज्य जुए में हार दिया और अपनी पत्नी का अपमान करवाया, लेकिन उनके कार्यों के पीछे का कारण समझना जरूरी है। युधिष्ठिर अपनी प्रतिज्ञा निभाना सबसे जरूरी मानते थे। यह घटना धर्म की प्रकृति पर सवाल उठाती है। क्या हमेशा कानून का पालन करना ही सही है, भले ही इससे अन्याय हो? महाभारत के इस एपिसोड के मूल में युधिष्ठिर का इन्हीं सवालों से जूझना है। द्यूत क्रीड़ा में हार के बाद पांडवों को 13 साल के वनवास पर जाना पड़ा। कठिनाइयों के इस दौर ने उनके धैर्य की परीक्षा ली। युधिष्ठिर धर्म के प्रति अपनी प्रतिबद्धता से कभी नहीं डिगे। पांडवों को कई चुनौतियों का सामना करना पड़ा, राक्षसों से युद्ध करने से लेकर प्रलोभनों का सामना करने तक। युधिष्ठिर अपने भाइयों के लिए आशा और शक्ति का प्रतीक बने रहे। यक्ष का प्रसंग एक उल्लेखनीय घटना है। युधिष्ठिर का सामना एक रहस्यमय प्राणी से होता है। यक्ष खुद को यमराज के रूप में प्रकट करते हैं। युधिष्ठिर इस अनुभव से और भी मजबूत होकर उभरते हैं।
महाभारत अच्छाई बनाम बुराई की एक साधारण कहानी नहीं है। यह मानव स्वभाव की एक जटिल पड़ताल है, जहां पात्रों को कठिन चुनावों का सामना करना पड़ता है और उनके कार्यों के दूरगामी परिणाम होते हैं। सच्चाई के प्रति अपनी अटूट प्रतिबद्धता के बावजूद युधिष्ठिर भी इस संघर्ष से अछूते नहीं हैं। इसका सबसे मार्मिक उदाहरण है कुरुक्षेत्र के युद्ध क्षेत्र में dronacharya से उनका अर्धसत्य। भाग 5, सत्यनिष्ठा की विरासत। हालांकि युधिष्ठिर का जीवन पौराणिक कथाओं में निहित है, लेकिन यह आधुनिक युग के लिए भी गहन सीख देता है। सच्चाई के प्रति उनकी अटूट प्रतिबद्धता, तब भी जब इसका खामियाजा उन्हें खुद भुगतना पड़ा हो, सत्यनिष्ठा का एक कालाजयी उदाहरण है। ऐसी दुनिया में जहां नैतिक सीमाएं अक्सर धुंधली होती जा रही हैं, युधिष्ठिर की कहानी हमें अपने सिद्धांतों के साथ दृढ़ता से खड़े रहने के महत्व की याद दिलाती है। यह हमें अपने सभी व्यवहारों में ईमानदारी और निष्पक्षता का प्रयास करने के लिए प्रोत्साहित करती है, तब भी जब हमें कठिन चुनावों का सामना करना पड़े। युधिष्ठिर की विरासत महाभारत के पन्नों से कहीं आगे तक फैली हुई है। वो आशा की किरण के रूप में खड़े हैं, जो हमें याद दिलाते हैं कि जीवन की जटिलताओं को सत्यनिष्ठा और करुणा के साथ पार करना संभव है। भाग 6, आधुनिक युग में प्रासंगिकता। युधिष्ठिर द्वारा सामना की जाने वाली चुनौतियां भले ही प्राचीन इतिहास की लगें, हालांकि जिन नैतिक दुविधाओं से वो जूझते हैं वो हमारी आधुनिक दुनिया में भी गहरे तक गूंजती हैं। हम अक्सर खुद को अपने सिद्धांतों और व्यक्तिगत लाभ की इच्छा के बीच फंसा हुआ पाते हैं। युधिष्ठिर का जीवन इन जटिलताओं को समझने के लिए मार्गदर्शन प्रदान करता है। भ्रष्टाचार और नैतिक अस्पष्टता के इस युग में युधिष्ठिर की सच्चाई के प्रति अटूट प्रतिबद्धता एक बहुत जरूरी सीख है। उनकी कहानी हमें याद दिलाती है कि सत्यनिष्ठा केवल बड़े बड़े कार्यों के बारे में नहीं है, बल्कि उन चुनावों के बारे में है जो हम अपने रोजमर्रा के जीवन में करते हैं, चाहे वो हमारे व्यावसायिक सौदों में ईमानदार होना हो या फिर हमारे विश्वासों के लिए खड़े होना हो, तब भी जब यह लोकप्रिय न हो। युधिष्ठिर का जीवन हमें धर्म के मार्ग को चुनने के लिए प्रोत्साहित करता है, भले ही यह कठिन ही क्यों न हो।
भाग 7, सच्चाई की कीमत। युधिष्ठिर की कहानी आलोचनाओं से परे नहीं है। कुछ लोगों का तर्क है कि धर्म के प्रति उनकी कठोरता ने अनावश्यक कष्ट पैदा किए। वो द्रौपदी के अपमान और कुरुक्षेत्र युद्ध की तबाही को उदाहरण के रूप में पेश करते हैं। हालांकि यह याद रखना जरूरी है कि युधिष्ठिर की सच्चाई के प्रति प्रतिबद्धता नियमों का आंख बंद करके पालन करने के बारे में नहीं थी। यह एक न्याय संगत और दयालु दुनिया के लिए प्रयास करने के बारे में थी, भले ही इसके लिए कठिन चुनाव ही क्यों न करने पड़े। उनकी कहानी धर्म की जटिलताओं पर प्रकाश डालती है, जहां अक्सर कोई आसान उत्तर नहीं होते। यह हमें उस असहज सच्चाई का सामना करने के लिए मजबूर करती है कि कभी-कभी अपने सिद्धांतों को कायम रखने की एक कीमत चुकानी पड़ती है। भाग 8, निष्कर्ष। युधिष्ठिर का चिरस्थायी संदेश। युधिष्ठिर की कहानी केवल एक प्राचीन राजा की कहानी नहीं है। यह एक कालातीत अनुस्मारक है कि सच्चाई और धार्मिकता की खोज एक सतत यात्रा है जो चुनौतियों और कठिन विकल्पों से भरी हुई है। उनका जीवन एक प्रकाश स्तंभ के रूप में कार्य करता है, जो हमें उद्देश्य और नैतिक साहस के साथ जिए जाने वाले जीवन की ओर मार्गदर्शन करता है। एक ऐसी दुनिया में जो अक्सर महत्वाकांक्षा और भौतिक सफलता का जश्न मनाती है, युधिष्ठिर की कहानी हमें अपने भीतर झांकने और अपने मूल्यों की जांच करने के लिए कहती है। यह हमें ऐसी दुनिया के लिए प्रयास करने के लिए प्रोत्साहित करती है जहां सत्यनिष्ठा, करुणा और न्याय की जीत हो। युधिष्ठिर का चिरस्थायी संदेश यह है कि धर्म का मार्ग हमेशा आसान नहीं होता। इसके लिए हमें अपनी कमजोरियों का सामना करना पड़ता है और कठिन चुनाव करने पड़ते हैं, लेकिन अंततः यही वो रास्ता है जो हमें सच्ची संतोष और स्थायी शांति की